दोस्तों, कर्नाटक में भाजपा का विरोध तेजी से बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। ये विरोध भाजपा के पूर्व सीएम येदियुरप्पा के घर तक देखने को कल तक मिला था, लेकिन अब सड़कों पर भाजपा के लगाए हुए झंडे को फेंकने तक पहुंच चुका है। अब कर्नाटक में सड़कों पर भाजपा का झंडा जो है वो उठा उठा कर फेंका जा रहा है। कर्नाटक में भाजपा के झंडे जो है उतार दिए जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से आरक्षण पर फैसला लिया गया है कर्नाटक सरकार की तरफ से, उस फैसले से वहां की जो समुदाय है, वहां के जो आदिवासी समुदाय है, वो सीधे तौर पर नाराज नजर आ रहे हैं। आप इस वीडियो में साफ तौर पर देख सकते हैं कि भाजपा का विरोध कैसे और किस तरीके से हो रहा है। दोस्तों, इस वीडियो को निखिला हेनरी द क्विंट की साउथ ब्यूरो चीफ की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी दी गई है कि कैसे कर्नाटक में भाजपा के झंडे निकाल निकाल कर फेंके जा रहे हैं। और ये लिखती है कि बंजारों द्वारा घर के ऊपर से BJP के झंडे हटाए जा रहे हैं, क्योंकि कर्नाटक में एससी जातियों के बीच लिस्टेड जाति समूह राज्य सरकार द्वारा घोषित उपजाति आरक्षण का विरोध कर रहे हैं। दरअसल दोस्तों, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा नेता बीएस येदियुरप्पा के घर पर सोमवार को बंजारा समुदाय के लोगों ने कर्नाटक के शिवमोगा में हमला किया था। वीडियो में साफ तौर पर दिखाई दे रहा था दोस्तों कि कैसे बीएस येदियुरप्पा के घर पर बंजारा समुदाय के लोग जो हैं अपना विरोध जताने के लिए हमलावर हुए। येदियुरप्पा का घर शिकारपुर में है और बंजारा समुदाय हाल ही में कर्नाटक में आरक्षण को लेकर किए गए फेरबदल से काफी नाराज चल रहे हैं। उसे डर है कि उसका आरक्षण छीना ना चला जाए। हाल ही में भाजपा शासित कर्नाटक सरकार ने मुसलमानों को चार फीसदी आरक्षण खत्म करते हुए उसे दो दो फीसदी वोकलिंगा और लियांगत समुदाय में बांट दिया था। कर्नाटक में आरक्षण की श्रेणियां भी बदल दी गई है। चुनाव से पहले ऐसे बड़े फेरबदल किए गए हैं। बंजारों की मांग है कि सरकार जस्टिस एजे सदाशिव आयोग के रिपोर्ट को लागू नहीं करे। इसमें अनुसूचित जातियों के बीच उपजातियों के लिए उनके रेशियो के हिसाब से यानी कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व आरक्षण की सिफारिश करने वाले रिपोर्ट को अवैज्ञानिक बताते हुए छोड़ दे। बंजारा समुदाय के प्रदर्शनकारियों ने आरोप लगाया है कि रिपोर्ट अनुसूचित जाति समुदाय को विभाजित करने के लिए लाया गया है और ये एक निस्वार्थ चाल है जिसकी वजह से इन लोगों को ये सब कुछ देखना पड़ रहा है, जो इन सभी सालों में शांतिपूर्ण एक साथ रह रहे थे, लेकिन चुनाव जीतने के लिए ये सब कुछ चालें चली जा रही है। राज्य सरकार के इस कदम से बंजारा के साथ अन्याय होगा। बंजारा समुदाय इसी वजह से आहत है, इसलिए सिफारिश वापस लेने की मांग जो है वो सड़कों पर करता हुआ नजर आ रहा है। विरोध प्रदर्शन दोस्तों सोमवार से ही हिंसक हो गया है और अंदर आंदोलनकारियों ने पूर्व मुख्यमंत्री बीएस येदियुरप्पा के आवास पर पथराव तक किया था, तो पुलिस ने उस पर लाठीचार्ज जो है वो तक करना उन्होंने मुनासिब समझा, क्योंकि जिस तरीके का वो मांग मांग रहे थे उसको देखते हुए पुलिस ने लाठीचार्ज शुरू कर दिया। फैसले के विरोध में हजारों लोग सड़कों पर उतर आए। पुलिस ने भीड़ को तितर-बितर करने के लिए, नियंत्रित करने के लिए लाठीचार्ज और वाटर कैनन का सहारा लेते हुए नजर आई। गुस्साए प्रदर्शनकारियों ने येदियुरप्पा और मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई की तस्वीर वाले पोस्टर तक जला दिए। हिंसा के दौरान एक पुलिसकर्मी घायल हो गया। आरक्षण के मुद्दे पर कर्नाटक में कई मोर्चे खोल दिए गए हैं। बंजारा और कोची समुदाय के प्रदर्शन के अलावा राज्य का मुस्लिम समुदाय भी चार फीसदी आरक्षण छीनने से काफी नाराज नजर आ रहा है। हाल-, हालांकि उसकी ओर से बंजारा समुदाय की तरह कोई भी हिंसक प्रदर्शन नहीं देखने को मिला है। इस वक्त बंजारा समुदाय के जो लोग हैं वो हिंसात्मक रूप लेते हुए नजर आ रहे हैं। हाल ही में सरकार ने मुसलमानों का चार फीसदी आरक्षण छीनकर वोकालिंगा और लियांगत समुदाय के बीच बांट दिया। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने कल कर्नाटक दौ-, दौरे के दौरान भी कहा था कि मुसलमानों का वोट हासिल करने के लिए कांग्रेस ने मुसलमानों को आरक्षण दिया था, कांग्रेस ने तुष्टीकरण किया था, लेकिन अब तथ्य सामने आए हैं। दरअसल जेडीएस सरकार के समय तत्कालीन मुख्यमंत्री देवगौड़ा के समय मुसलमानों को आरक्षण दिया गया था। इस तरीके की बातें Amit Shah के द्वारा की गई। लियांगतों में पंचमसाली उपजाति के लोग भी लंबे समय से आरक्षण बढ़ाने की मांग कर रहे थे। अभी जब लियांगत का दो फीसदी आरक्षण बढ़ा दिया है तो भी पंचमसाली उपजाति के लोग खुश नहीं हुए हैं। उनका कहना है कि कम से कम पांच फीसदी आरक्षण अकेले लियांगतों को और बढ़ता तो उन्हें फायदा हो सकता था। कुल मिलाकर कर्नाटक में जिस चार फीसदी के तोहफे के दम पर भाजपा के किला जीतने की बात कही जा रही थी, उसे बंजारा समुदाय ने पानी फेर दिया है। बंज-, बंजारा समुदाय के लोग सड़कों पर निकल आए हैं और अपनी मांगों को लेकर किस तरीके से उग्र नजर आ रहे हैं वो आप साफ तौर पर देख सकते हैं। भाजपा ने सोचा था कि दो-दो प्रतिशत जो है लियांगत और उन समुदाय को देकर अपना जो है राजनीतिक चेहरा चमका ले, राजनीतिक वर्चस्व चमका ले, वो पूरी तरीके से पानी फेर दिया गया है बंजारा समुदाय की तरफ से। बंजारा समुदाय के कई नेता हाल ही में कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। उसके बाद राज्य में बंजारा नीति ने जोर पकड़ लिया है। जिस तरीके से येदियुरप्पा का विरोध हो रहा है, इसमें साफ तौर पर यह देखने को मिल रहा है कि येदियुरप्पा की पकड़ कर्नाटक में किस तरीके से थी। इसको इस तरीके से भी मिलाकर देखा जा रहा है दोस्तों कि कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी येदियुरप्पा को लेकर कसीदे पढ़ रहे थे। येदियुरप्पा के शान में कह रहे थे कि आप उनके जन्मदिन पर फ्लैश लाइट जो है टॉर्च का जलाकर उनको समर्पित कीजिए, उनको फ्लैश लाइट जलाकर जो है उनके सम्मान में इस तरीके की चीजें कीजिए। और खूब लंबे चौड़े कसीदे जो है उन्होंने कर्नाटक की जनता को येदियुरप्पा को लेकर कहे थे। और इसी को देखते हुए बंजारा समुदाय येदियुरप्पा को लेकर प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। और ये प्रदर्शन अब इस हद तक बढ़ गया है कि BJP का झंडा सड़कों पर निकाल निकाल कर फेंकना शुरू कर दिया गया है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।